बीजेपी की दूसरी लेस्ट आते ही कई नेताओं में निराशा है तो कई नेता बागी तेवर में भी नजर आ रहे हैं। मुंबई में उत्तर मुंबई से गोपाल शिटी और उत्तर पूरब मुंबई से मनोज कोटक का टिकट काट कर भारी नाराज़ की देखने को मिल रही है। बीजेपी ने शिट्टी की जगह पर पियोश गोयल को टिकट देने पर लोगों ने उन्हें पैराशूट केंडिडेट बताया। दूसरी ओर मनोज कोटक का टिकट काटने पर अश्यर्ज वेक्त किया जा रहा है। फिचले लोकसबा चुनाव में बीजेपी ने श्रीपचना के साथ मिलकर चुनाव लड़ा था। उत्तर मुंबई से गोपाल शिट्टी और उत्तर मद्य मुंबई से पूजन महाजन और उत्तर पूरब से मनोज कोटक को उमिदवार बनाया था। शिट्टी और कोटक के काम के काफी तरेब भी हुई इसके बाद भी इन दोनों का टिकट काट दिया गया। उत्तर मुंबई से मजूदा सांसत गोपाल शिट्टी का टिकट काट कर प्यूस गोईल को मैदान में उतारा गया है। उमिदवारों के दूसरी लेस्ट में बीजेपी ने महराष्ट की 20 लोगसभा सीटों के लिए उमिदवारों के नाम का ऐलान किया जिसमें पियूश गोईल भी शामिल है। पिछले चुनाव के अगर बात करें तो महराष्ट में सबसे बड़ी जीत उत्तर मुंबई सीट पर ही दर्ज की गई थी। लेकिन इस साल बीजेपी ने उनके जगह पर पियोश गोईल को उमिदवार घुशित किया है। 33 साल बाद चुनाव लड़वाकर पियोश गोईल को लोगसभा में नरिंद मुदी क्यों लाना चाते है। 189 से 2003 तक इस सीट पर बीजेपी का कपज़ा रहा है। राम नाएक पांच बार लगातार मुंबई उत्तर सीट से सांसद रहे। 2004 में फिल्म स्टार गोविंदा ने राम नाएक को हरा कर कॉंग्रेस के लिए सीट जीती। 2009 में संजे निर्वपम ने दूसरी बार राम नाएक को हराया था। चार्टर अकाउंटेंट और इन्वेस्टमेंट बैंकर रहे पियोष गोयल को राजनितिक विरासत में मिले थी। उनके पिता वेद प्रकाश गोयल दो दशक तक बीजेपी के कोशा द्यक्ष रहे। मोदी सरकार के पहली कारकाल के दोरान वक्वेला मंत्री बनाए गए थे। और 2017 में शुरेश पर्भू के इस्तिपे के बाद रेल मंतराले को भी उन्होंने संभाला। 2019 में नरेंद्र मोदी के दूसरी सरकार में वानेज्य और उद्ध्योग मंत्री बनाए गए। पार्टी ने उन्हें राजसभा में पार्टी का नेता नियुक्त किया अबु या पैज़। अब आप पहली बार चुनावी मैदान में उतरें। पियोश गयल बीजेपी के ऐसे नेताओं में शुमार हैं जिनके दोस्त कभी पार्टी में हैं। और सभी जादा तर दोस्त इनके पार्टी में हैं बीजेपी से और राजसभा में कई महत्वपून बील को भी पास कराने में उन्होंने बड़ी भूमिका निभाई है। इसके अलाबा पियोश गोयल खुद पियम मोदी के परशार दंद्र को संभालते रहें। 2014 के चुनायों के दरान पियोश गोयल ने नमो टी कैंपेन के जड़िये पियम मोदी को जन जन तक पहुशा दिया था। राम विलास पासमान के निदन के बाद उन्हें खाद आफोर्ती और नागनिक उपभोकता मामले का जिम्मा भी दिया गया। कुरोना काल के दौर में उन्होंने 80 करोड लोगों के लिए मुक्त खादान देने की योजना भी शुड़ूगी। इस स्कीम के कारण मोधी सरकार काफी लोगप्रिये भी हुई और कई राज्यों में बीजेपी के वापसी भी हुई। भारत में LED बल्व वितरन वाला आइडिया भी पियोश गोयल का ही था जोसके सफलता की चर्चा भी खूब हुई। 2010 के बाद से पियोश गोयल बीजेपी के को साथ धक्ष भी है और इस सब के बीच में पियोश गोयल को टिकट दी जाने को लेकर नौर्थ मुंबई सीट पर काफी बवाल भी मचा हुआ है।